स्वागत है व्यूअर्स आज की सत्संग की इस वार्ता में। एक ऐसी कहानी आपको बताने जा रहा हूँ जिससे आपको सत्संग के लिए प्रेरणा मिलेगी और अपने जीवन की यात्रा को एक नई दिशा आप दे पाएंगे। ये कहानियाँ हमें बहुत कुछ प्रेरणा दी जाती है और जब भाग्य अच्छा होता है और परमात्मा का आशीर्वाद होता है तो ये सत्संग की कहानियाँ हमारे जीवन में सत्संग का ज्वार लेकर आना शुरू कर देती है। मेरे इस प्रवचन से यदि आपके जीवन में आध्यात्मिक सत्संग शुरू होता है तो मैं अपने गुरु का आशीर्वाद समझूंगा और अपना सौभाग्य समझूंगा। कहानी ऐसी है व्यूअर्स, एक सेठ और सेठानी रोज सत्संग में जाते थे। सेठ जी के घर के एक पिंजरे में तोता पाला हुआ था। तोता एक दिन पूछता है कि सेठ जी आप रोज कहाँ जाते हैं? सेठ जी बोले कि सत्संग में ज्ञान सुनने जाता हूँ। तोता कहता है, सेठ जी संत महात्मा से एक बात पूछना कि मैं आज़ाद कब होऊंगा? सेठ जी सत्संग खत्म होने के बाद संत से पूछते हैं कि महाराज हमारे घर में जो तोता है उसने पूछा है कि वो आज़ाद कब होगा। संत जी ऐसा सुनते ही बेहोश होकर गिर जाते हैं। व्यूअर्स, सेठ जी संत की हालत देखकर चुपचाप वहां से निकल जाते हैं। घर आते ही तोता सेठ जी से पूछता है कि सेठ जी संत ने क्या कहा? सेठ जी कहते हैं कि तेरे किस्मत ही खराब है जो तेरी आज़ादी का पूछते ही वो बेहोश हो गए। तोता कहता है कि कोई बात नहीं सेठ जी, मैं सब समझ गया। व्यूअर्स, दूसरे दिन सेठ जी सत्संग में जाने लगते हैं। तब तोता पिंजरे में जानबूझकर बेहोश होकर गिर जाता है। सेठ जी उसे मरा हुआ मानकर जैसे ही उसे पिंजरे से बाहर निकालते हैं तो वो उड़ जाता है।
सत्संग जाते ही संत सेठ जी को पूछते हैं कि कल आप उस तोते के बारे में पूछ रहे थे ना, अब वो कहाँ है? सेठ जी कहते हैं, हाँ महाराज, आज सुबह सुबह वो जानबूझकर बेहोश हो गया। मैंने देखा कि वो मर गया है, इसलिए मैंने उसे जैसे ही बाहर निकाला तो वो उड़ गया। व्यूअर्स, तब संत ने सेठ जी से कहा कि देखो, तुम इतने समय से सत्संग सुनकर भी आज तक सांसारिक मोह माया के पिंजड़े में फंसे हुए हो और उस तोते को देखो, बिना सत्संग में आए मेरा एक इशारा समझकर आजाद हो गया। व्यूअर्स, इस कहानी से तात्पर्य ये है कि हम सत्संग में तो जाते हैं, ज्ञान की बातें करते हैं या सुनते भी हैं, पर हमारा मन हमेशा हमेशा सांसारिक बातों में ही उलझा रहता है। व्यूअर्स, सत्संग में भी हम सिर्फ उन बातों को पसंद करते हैं जिसमें हमारा स्वार्थ सिद्ध होता है, जबकि सत्संग जाकर हमें सत्य को स्वीकार कर सभी बातों को महत्व देना चाहिए और जिस असत्य, झूठ और अहंकार को हम धारण किए हुए हैं उसे साहस के साथ मन से उतार कर सत्य को स्वीकार करना चाहिए। आशा करता हूँ व्यूअर्स, आज की इस सत्संग की यात्रा से आपके जीवन में एक विशाल परिवर्तन आएगा और यही सत्य है जो मैंने कहा। मेरे जीवन के लिए भी, मैं तो संन्यासी व्यक्ति हूँ और तमाम व्यूअर्स जो दुनिया भर में सुन रहे हैं उनके लिए भी आशा करता हूँ आपके जीवन का रूपांतरण, आपकी आध्यात्मिक यात्रा मेरे गुरु कृपा से आज से ही, अभी से ही, इसी वक्त, इसी कहानी से ही शुरू होने वाली है। शायद ईश्वर की अनुकंपा आप पर आई है, इसीलिए मैंने ये विषय टॉपिक चुना और आपको जगाने का प्रयत्न किया। कहते हैं जब तक समय नहीं आता कोई माध्यम नहीं बनता। आप वो लाखों लोग जो इस वीडियो के माध्यम से मुझे सुनेंगे, हो सकता है परमात्मा ने, मालिक ने, ईश्वर ने मुझे आपके साथ एक माध्यम बनाया। कोई कर्मों का बंधन हमारे पूर्व जन्म का है, मैं हो सकता है मैं आपका कोई गुरु रहा हूँ या कोई रिश्ता रहा हो, हूँ तो मैं अध्यापक। धन्यवाद व्यूअर्स, एक नई वार्ता के साथ वापस सत्संग करेंगे। बहुत जल्दी मिलता हूँ आपसे। अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।